वेलकम फ्रेंड्स इन हेल्थ रंगो जोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे जो घर में हम अनाज खाते हैं मतलब रोटी बनाते हैं उनमें सबसे दाधा फाइवर किस्प में होता है जातर मुकेता रोटी बनती है गेहूं की, बाजरे की या फिर मके की आईए सबसे पहले हम बात करते हैं गेहूं की, गेहूं में कितना फाइवर होता है गेहूं को वीट भी बोलते हैं जासा आप जानते हैं गेहूं यदि हम 100 ग्राम गेहूं लेते हैं या 100 ग्राम आटा लेते हैं उसके अंदर जो फाइवर होता है 2.7 ग्राम होता है अब यदि हम बाजरे की बात करते हैं बाजरे की बाजरे के अंदर यदि हम 100 ग्राम बाजरा लेते हैं तो इसके अंदर जो फाइवर होता है 2.2 ग्राम मतलब यह केहूं से कम होता है इसके अंदर फाइवर और अब हम यद हम 100 ग्राम मक्के का आटा या कौन फ्लोर्डस लेते हैं, सूखा हुआ जो कौन होता है, उसके अंदर जो फाइवर होता है, वो होता है, कितना 3.9 ग्राम मतलब गेहुं में बाजरे में या मक्के में, जिसे साग जानते हैं, मक्का के आटे में या मक्का में सबसे ज़ादा जो होता है वो होता है फाइवर, कितना होता है, 100 ग्राम में 3.9 ग्राम फाइवर होता है उमीद है आपको information अच्छी लगी हो कि अच्छी लगी तो please share करें और channel subscribe नहीं किया तो channel subscribe करें With this, thank you very much for watching Health Rambo